Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज की इस TAROT CARD READING में हम देखने की कोशिश करेंगे आज शाम आपके पर्सन किससे और क्या बातें कर रहे थे आपके बारे में, उनकी CURRENT FEELINGS आपके लिए क्या थी आज शाम। तो ये देखने की कोशिश करेंगे। जो लोग भी कांटेक्ट में हैं उनके पार्टनर्स के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे और जो लोग नो कांटेक्ट सिचुएशन में हैं, एक दूसरे से बात नहीं हो रही है, तो उनके पार्टनर्स की भी बातें देखने की कोशिश करेंगे कि वो आज शाम आपके बारे में किससे और क्या बातें कर रहे थे, उनकी CURRENT FEELINGS आपके लिए क्या थी, यानी कि कांटेक्ट और नो कांटेक्ट दोनों ही पर्सन्स की CURRENT FEELINGS देखने की कोशिश करेंगे। ओके, देखिए बॉटम में कितना खूबसूरत कार्ड आया है नाइट ऑफ कप्स का, और बाकी सारे कार्ड्स हैं strength, judgement, four of pentacles, the lovers and four of cups. तो यहाँ पर क्लियर है एक बात, तो आपके जो पार्टनर हैं ना आपके बारे में सोच तो बहुत रहे हैं शाम से ही। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो लोग कांटेक्ट में हैं उनके पार्टनर्स आज शाम बहुत मिस कर रहे थे उन्हें, और उनको ऐसा लग रहा था कि जितना भी आप दोनों एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं, जितनी भी बातें करते हैं, वो आप दोनों के लिए कम पड़ जाती हैं, क्योंकि आप दोनों के बीच जो प्यार है वो द लवर्स देख रहे हैं ना, ट्विन फ्लेम वाला है, यानी कि आप दोनों को ऐसा लगता है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। और यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि आप दोनों ही एक दूसरे को खोने से भी डरते हैं, जजमेंट भी चाहते हैं, स्ट्रेंथ की कमी है या तो फिर स्ट्रेंथ कुछ ज़्यादा ही आप दोनों में कि आप दोनों एक दूसरे के लिए एक्शन लेने के लिए भी रेडी हैं, क्योंकि यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स है। बट यहाँ पर भी ना कुछ प्रॉब्लम तो है आप दोनों के जीवन में ही। यहाँ फोर ऑफ कप्स है हमारे पास, तो ऐसा भी लग रहा है कि या तो आपकी फैमिली या फिर आपके पर्सन की फैमिली या उनके फ्रेंड्स या फिर उनके कोई रिलेटिव्स उनको कुछ चॉइसेस ना दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि उनको कुछ ऑफर्स मिल रहे हैं और ये पर्सन उन ऑफर्स को एक्सेप्ट तो नहीं कर रहा और इसकी वजह से ये आपसे भी थोड़ा दूर रहने की कोशिश कर रहा है ये पर्सन। तो यहाँ पर ना क्लियर है एक बात, तो ये पर्सन आपसे दूरी बना रहा है। ऐसा नहीं है कि इस पर्सन को आपसे प्यार नहीं है, बट हाँ आप दोनों ट्विन फ्लेम हैं, इसकी वजह से ना इस पर्सन की और आपकी दोनों की ही लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जिसकी वजह से आप चाहते हैं इस रिलेशनशिप में जजमेंट हो, आप चाहते हैं कि आपका पर्सन आपके लिए स्टैंड ले, आपके लिए एक्शन ले, और ये पर्सन भी चाहते तो हैं बट कंफ्यूज हो रहा है इस वजह से क्योंकि इसको ना चॉइसेस दी जा रही हैं। तो आज शाम ये इस बात को लेकर ही अपने फ्रेंड से बातें कर रहे हैं कि ये क्या करें, कि अपनी फैमिली की बात मानें या जो भी इनको चॉइसेस मिल रही हैं उन्हें एक्सेप्ट कर लें और आपसे मूव ऑन कर लें, या फिर ये उन चॉइसेस को रिजेक्ट करके आपका हमेशा के लिए हाथ थाम लें। तो ये पर्सन जो कन्फ्यूज़न इसके जीवन में चला आ रहा है ना, तो ये अपने फ्रेंड से इस कन्फ्यूज़न को लेकर आपके बारे में बातें कर रहे हैं कि इस पर्सन को आपके लिए जो अट्रैक्शन फील होता है, जो इसको प्यार महसूस होता है, इसको ऐसा लगता है कि आप दोनों का ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, आप दोनों ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, एक दूसरे के सोलमेट हो सकते हैं और इस वजह से ही ये पर्सन इस जर्नी को कंप्लीट करना चाहता है, आपको कंप्लीट करना चाहता है, अपनी लाइफ को कंप्लीट करना चाहता है, आपको अपने जीवन में चाहता है। बट इसके कन्फ्यूज़न के चलते और जो चॉइसेस मिल रही हैं उसकी वजह से ये काफ़ी ना प्रॉब्लम में है और ये डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं। इसके बारे में आज शाम ये बातें कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं जो लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, तो यहाँ पर उनके साथ भी यही प्रॉब्लम्स आ रही थी और यही प्रॉब्लम्स बनी हुई हैं जिसकी वजह से वो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन जोन में चले गए हैं। तो यहाँ पर आप दोनों सेपरेट हो सकते हैं, बट हाँ आप दोनों ट्विन फ्लेम हैं एक दूसरे के और ये पर्सन इसलिए सोचने पर मजबूर है आपके रिलेशनशिप के लिए, इनके रिलेशनशिप के लिए जो चॉइसेस मिल रही हैं उनके बारे में सोचने के लिए मजबूर हो गया है कि क्या करे, क्योंकि ये अपनी फैमिली की अगेंस्ट भी नहीं जा पा रहा है और आपको कमिटमेंट भी नहीं दे पा रहा है और कहीं ना कहीं आप दोनों को ऐसा भी लग रहा है इन प्रॉब्लम्स के चलते कि आपका पर्सन आपसे प्यार नहीं करता। तो यहाँ पर ऐसा ही लग रहा है मुझे कि इस पर्सन में स्ट्रेंथ की भी कुछ कमी आपको लगती है कि ये पर्सन शायद इस पर्सन में स्ट्रेंथ नहीं है इसलिए ये आपके लिए एक्शन नहीं ले रहा है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। इस पर्सन में बहुत स्ट्रेंथ है, ये आपके लिए एक्शन ले सकता है, ये हर वो काम कर सकता है इस रिलेशनशिप के लिए जो ये चाहता है, क्योंकि ये पर्सन अपनी मनमानी कर सकता है, अपने फैमिली के अगेंस्ट भी जा सकता है, उन्हें इस रिलेशनशिप के लिए राज़ी भी कर सकता है, कन्विंस भी कर सकता है, बट ये खुद ही लेट कर रहा है पर्सन। और ये जो बात है ना, ये कॉन्टैक्ट और नो कॉन्टैक्ट दोनों के लिए ही है। ये पर्सन ना भाग्य के सहारे भी कुछ चीज़ें छोड़ चुका है, तो ये पर्सन अभी खुद ही एक्शन लेने के लिए रेडी नहीं है। बट हाँ, ये पर्सन आपके लिए प्यार फील कर पा रहा था आज शाम और इसके बारे में ये अपने फ्रेंड से बातें भी कर रहे थे कि ये अभी ना खुद ही डिले कर रहे हैं अपने करियर की वजह से। ये पर्सन चाहता है बहुत सारा पैसा अर्न करना, बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ बनाना, बहुत सारा ऐसा कुछ अपनी लाइफ में करना जो इस पर्सन को नेम, फेम, रुपया, पैसा, धन, दौलत सब कुछ दे सके। तब ये डिसाइड करेगा कि अब इसको क्या करना है। तो ये अपने जीवन के फैसले खुद लेना चाहता है, इसलिए काफ़ी सोच विचार में लगा है और अपने फ्रेंड से भी इसके बारे में बातें कर रहा है, आपके बारे में बातें कर रहा है, अपनी लाइफ को लेकर कुछ बातें और कुछ डिसीज़न लेने के बारे में बातें कर रहा है। तो आज शाम जो इस पर्सन की एनर्जी थी ना, वो कुछ इसी तरह की थी और आज शाम ये अपने फ्रेंड से आपके बारे में यही सब बातें कर रहे थे। ओके व्यूअर्स, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी और ज़रूरी नहीं है सभी के साथ ये रीडिंग रेजोनेट करेगी, इसलिए जितना भी रेजोनेट करती है आप उतना ही लें, बाकी जाने दें, क्योंकि ये रीडिंग जनरल COLLECTIVE है। ओके व्यूअर्स, सो मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.